हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने यहाँ पर बात करेंगे जो इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में कल से यहाँ पर टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी, उसका पहला मैच कल खेला जाएगा। तो उस मैच के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर डिटेल में देने वाला हूं। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। तो चलो देख लेते हैं यहाँ पर मैच में क्या डेटे रहने वाले हैं यहाँ पे। तो देखो मुकाबला जो है वो स्टार्ट होगा मॉर्निंग में साढ़े नौ बजे मैच स्टार्ट होगा और मैच खेला जाएगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के अंदर ये मुकाबला खेला जाएगा। ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा कि भाई मैच कहाँ पर हो रहा है, तो ये भी आपको पता होना जरूरी है। बात करें सबसे पहले देखो भाइयों, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि जैसे ही टॉस अपडेट आएंगी तो भाई कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है उस चीज पे मैच डिपेंड करेगा। क्योंकि यहां पर मैं आपको बताऊं, जो टीम सेकंड बैटिंग करेगी ना तो वहां पर स्पिनर्स का ज्यादा काम रहेगा, ये चीज आप ध्यान में रखना थोड़ा सा। तो इसलिए टॉस इंपॉर्टेंट रहेगा। और फाइनल टीम भी टेलीग्राम चैनल पे ही आएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में चले जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और ज्वाइन होना बहुत जरूरी है। बात कर लेते हैं यहाँ पर पिच रिपोर्ट की। तो देखो यहाँ पर ये मुकाबला है वो खेला जाएगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में मुकाबला होगा। अब देखो यहाँ पर देखो स्टार्टिंग में तो बैटिंग को हेल्प मिलेगी, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा ना यहाँ पर स्पिनर्स भी गेम में आएंगे, ये चीज आप ध्यान में रखना। स्पेशली जो इंडियन स्पिनर्स हैं वो आपको पता है कि इंडिया में कैसा तहलका मचाते हैं। एवरेज स्कोर अगर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में 300 से 400 बनता है, सेकंड इनिंग में 300 से 350 के करीब बनता है, थर्ड इनिंग में फिर कम होता जाता है 200 से 250 और फिर आपको 180 से 220 के बीच में यहाँ पर स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो मतलब एवरेज स्कोर जो है यहाँ पर फर्स्ट टू इनिंग में यहाँ पर अच्छा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। अब देखो पहले यहाँ पर बात करेंगे अपन इंडिया की क्या प्लेइंग इलेवन यहाँ पर रहने वाली है और विद बैटिंग ऑर्डर। आपको ये तो पता ही है कि विराट कोहली जो है वो पहले दो मैच में नहीं खेलने वाले हैं, तो इंडिया का मोस्ट प्रोबेबली बैटिंग ऑर्डर क्या रह सकता है वो मैं आपको अगर बताऊं तो यहाँ पर रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल ओपन करेंगे, वन डाउन गिल ही आएंगे। नंबर चार पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, या तो अय्यर खेलेंगे या फिर केएल राहुल। मेरे हिसाब से केएल राहुल, क्योंकि राहुल द्रविड़ ने क्लियर कर दिया है कि केएल राहुल जो है वो विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, तो फिर ये आपको मेरे हिसाब से नंबर चार पे दिखेंगे और नंबर पांच पे अय्यर आएंगे जिनके लिए इस सीरीज बहुत ही जरूरी है, और के एस भरत आएंगे, फिर फिर आएंगे यहाँ से रवि अश्विन, अक्षर पटेल, सॉरी रवि जडेजा, फिर यहाँ पर अक्षर पटेल और रवि अश्विन नंबर नौ पे। बैटिंग भी काफी लंबी हो जाएगी इंडिया की, और उसके बाद में बुमराह और सिराज आपको दिख जाएंगे। तो ये इंडिया का मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर रहना चाहिए और यही मेरे हिसाब से प्लेइंग इलेवन रहने चाहिए, इसमें चेंज होने के चांसेस बहुत कम है। अब यहाँ पर अपन देख लेते हैं इंडियन प्लेयर्स के स्टैट्स के कौन से प्लेयर के हेड टू हेड में और वेन्यू पर कैसे रिकॉर्ड यहाँ पर रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं रोहित शर्मा की। तो देखो रोहित शर्मा के नाम इंग्लैंड के खिलाफ नौ मैच में सात उनचास का एवरेज, एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे तो साउथ अफ्रीका में दो, दो टेस्ट खेल के आ रहे हैं, जहां पर पहले मैच में क्या हुआ था, पहली पारी में इन्होंने पांच रन किए, दूसरे में जीरो और दूसरे मैच में उनतालीस और सोलह। ध्यान रखना रोहित शर्मा इंडियन विकेट्स पे बहुत अच्छा खेलते हैं टेस्ट मैच में। आपको पता होगा इनका जो एवरेज है इंडिया में वो लगभग नब्बे के करीब है, मतलब बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। तो रोहित शर्मा आपके लिए मस्ट पिक यहाँ पर बनते हैं, बिल्कुल आपकी टीम में होने चाहिए। यशस्वी जायसवाल की ये पहली सीरीज होने वाली है यहाँ पर इंडिया के अंदर। अभी इन्होंने देखो इंग्लैंड के खिलाफ नहीं खेला, टेस्ट करियर में ये चार मैच खेले, उसमें तीन सौ सोलह रन, पैंतालीस का एवरेज है। रिसेंटली दो टेस्ट खेल के आ रहे हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ, जहां पर पहले टेस्ट में इन्होंने किया था सत्रह और पांच रन और दूसरे टेस्ट में इन्होंने किए थे जीरो और अट्ठाईस रन यहाँ पर स्कोर किए थे। बात करें यहाँ पर नंबर तीन पर आएंगे शुभमन गिल। इन्होंने देखो इंग्लैंड के खिलाफ ना पांच मैच खेले हैं, उसमें एक सौ चालीस रन है और मात्र सत्रह का एवरेज है। बहुत खराब रिकॉर्ड है इनका इंग्लैंड के खिलाफ, ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म भी कुछ खास है नहीं। साउथ अफ्रीका में जो दो टेस्ट खेले वहां पर पहले मैच में दो और छब्बीस थे, दूसरे में छत्तीस और दस थे। तो गिल को अगर आप बड़ा रिस्क ले रहे हो ना तो ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन ये बड़ा रिस्क इसलिए होगा क्योंकि अगर इंडिया ने पहले बैटिंग की ना तो गिल फिर इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाते हैं। केएल राहुल की बात करूं भाई, विकेट कीपिंग सेक्शन से बहुत अच्छे पिक रहेंगे। हेड टू हेड में बारह मैच में आठ सौ सैंतालीस रन, अड़तीस का एवरेज है। रिसेंटली यहाँ पर दो टेस्ट खेल के आ रहे हैं, एक सौ एक और चार किया था पहले में, दूसरे मैच में आठ रन किया था। सेकंड इनिंग में इनकी बैटिंग यहाँ पर नहीं आई थी। नंबर पांच पर आएंगे Shreyas Iyer. Head to head में एक मैच खेले, उसमें चौंतीस रन, सत्रह का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखो तो साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो दो टेस्ट खेले, पहले में इकतीस और छह और दूसरे में जीरो प्लस चार ही एक कर पाए थे। के एस भरत, सिर्फ इनका मेन जो रोल है वो विकेट कीपिंग का रहेगा, बॉलिंग उतनी मतलब यहाँ पर जो है बैटिंग उतनी खास कर नहीं पाते हैं। हेड टू हेड में एक मैच में अट्ठाईस है, इस वेन्यू पर ये दो मैच खेल चुके हैं, उसमें उनचास रन किए थे और सोलह का इनका एवरेज था। फर्स्ट क्लास का इनका रिसेंट फॉर्म में छह रन और पंद्रह रन प्लस एक सौ सोलह not out इन्होंने किए, जो दो फर्स्ट क्लास मैच इन्होंने खेले थे ना। और स्पेशली जो लास्ट वाला मैच है ना, ये इन्होंने खेला था इंग्लैंड लायंस के खिलाफ, अगर आपको पता हो तो अभी में अभी ये मैच हुआ था थोड़े टाइम पहले, तो ये चीज ध्यान में रखना। लेकिन के एस भरत उतना इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं क्योंकि बैटिंग एबिलिटी मेरे को इनकी उतनी खास यहाँ पर नहीं लगती है। अब आते हैं इंडिया के मैच विनर। मैच विनर मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है इंडियन कंडीशंस में इंडियन स्पिनर्स भाई बहुत ही ज्यादा कारगर सिद्ध होते हैं। जडेजा की बात करें अपन तो देखो हेड टू हेड में इनके नाम सोलह मैच में सात सौ निन्यानवे रन है और इक्यावन विकेट है। और वेन्यू पर भी अगर आप देखोगे तीन मैच में छियासी रन और पंद्रह विकेट है। रिसेंट फॉर्म ये साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक सीरीज खेले थे, उसमें बॉलिंग इनको मिली नहीं थी और सिर्फ बैटिंग करने आए थे, जीरो पे आउट हो गए थे। अक्षर पटेल भाई इनको ना लोगों ने इग्नोर किया हुआ है, लेकिन अक्षर पटेल जो है ना, ये तीनों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं ना, उनमें सबसे अच्छी बैटिंग से फॉर्म में अभी अभी इस टाइम पे। और इसका जो रिकॉर्ड है ना भाई यहाँ पर इंग्लैंड के खिलाफ बहुत ही तगड़ा है। आप देखो तीन मैच खेले इंग्लैंड के खिलाफ, पचपन रन किए हैं और सत्ताईस विकेट है। तीन मैच में सत्ताईस विकेट का मतलब आप समझो हर मैच में इन्होंने नौ विकेट निकाले हैं, तो आप समझो किस लेवल की फॉर्म में है। रिसेंटली फर्स्ट क्लास का एक मैच खेल के आ रहे हैं, उसमें पचास रन किए थे और दो विकेट इनको मिले थे। फिर आएंगे यहाँ से रवि अश्विन। रवि अश्विन की बात करूं तो हेड टू हेड में उन्नीस मैच में यहाँ पर नौ रन, अठासी विकेट है। और वेन्यू पर अगर आप देखोगे चार मैच में 107 रन, 27 विकेट है। इस वेन्यू पर अश्विन का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। जसप्रीत बुमराह की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो हेड टू हेड में 10 मैच में 136 रन, 41 विकेट है। और रिसेंट फॉर्म अगर आप देखो साउथ अफ्रीका में दो टेस्ट खेले हैं, पहले टेस्ट में पहली पारी में चार विकेट मिले, दूसरे में तो बॉलिंग ही नहीं आई थी इंडिया की, और दूसरे मैच में पहली पारी में दो विकेट और दूसरी पारी में छह विकेट है। तो अगर इंडिया पहले बॉलिंग करता है ना तो आपके लिए बुमराह ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेकेंड इनिंग अगर इंडिया ने बॉलिंग की तो फिर ज्यादातर बॉलिंग जो है वो स्पिनर ही करने वाले हैं। सिराज की बात करूं, हेड टू हेड में सात मैच में अड़तीस इक्कीस विकेट है। ये भी दो टेस्ट खेल के आ रहे हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ, पहले पहले मैच में दो विकेट, दूसरी पारी में बॉलिंग नहीं आई थी, और दूसरे टेस्ट में टोटल इनको सात विकेट मिले थे। सिराज का भी रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन इंडियन कंडीशंस में फास्ट बॉलर्स का रोल उतना नहीं रहता है। अब बात करें यहाँ पर इंडिया के जो बेंच पर प्लेयर इस मैच में रहने वाले हैं उनकी भी मैं यहाँ पर स्टेट्स लेके आया हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो कोई भी खेले तो। तो आप यहाँ पर देखो ध्रुव जुरेल है भाई, ये पहली बार टेस्ट स्क्वाड में शामिल किया गया है बंदा। फर्स्ट क्लास में पंद्रह मैच में सात सौ नब्बे रन है और फर्स्ट क्लास का रिसेंट फॉर्म है जीरो उनहत्तर तिरसठ। फॉर्म अच्छा है, के एस भरत की जगह अगर टीम चाहेगी तो ट्राई कर सकती है, लेकिन चांसेस बहुत कम है। आवेश खान है यहाँ पे, इनके नाम भी आप देखो फर्स्ट क्लास में उनतालीस मैच में चार सौ उनहत्तर, एक सौ चौवन विकेट है। रिसेंटली एक फर्स्ट क्लास का मैच खेले उसमें पांच विकेट है। कुलदीप यादव है यहाँ पर, हेड टू हेड में दो मैच में दो विकेट, वेन्यू पर एक मैच में चार विकेट, और रिसेंटली ये भी एक फर्स्ट क्लास का मैच खेले उसमें इन्होंने टोटल चार विकेट निकाले थे। रजत पाटीदार ये विराट कोहली के रिप्लेसमेंट के रूप में आए हैं। फर्स्ट क्लास में पचपन मैच में चार हजार रन, पैंतालीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म फर्स्ट क्लास का है तैंतीस, नौ प्लस आठ और यहाँ पर एक सौ इक्यावन प्लस चार किए इन्होंने। मुकेश कुमार है, टेस्ट के दो ही मैच खेले उसमें छह विकेट है और अभी एक साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट खेले थे उसमें दो विकेट थे। विराट कोहली यहाँ पर पहले दो मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, तो इनको आपको अभी के लिए टीम में बिल्कुल भी नहीं रखना है क्योंकि ये बिल्कुल नहीं खेलने वाले हैं, क्योंकि ये तीसरे मैच से आपको दिख जाएंगे। अब बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन क्या रह सकती है विद बैटिंग ऑर्डर। तो इंग्लैंड की तरफ से आपको दिख जाएंगे यहाँ पर ओपन करते हुए जैक क्रॉली और यहाँ पर बेन डकेट आपको दिख जाएंगे। फिर आएंगे यहाँ से ओली पॉप, फिर आएंगे जो रूट, बेन स्टोक्स टीम के कप्तान। और बेन स्टोक्स हो सकता है कि सीरीज में उतनी ज्यादा बॉलिंग यहाँ पर ना कराए या हो सकता है कि बिल्कुल ही बॉलिंग ना कराए। फिर आएंगे यहाँ पर जॉनी बेयरस्टो, डैन लॉरेंस, फिर आएंगे यहाँ से रेहान अहमद, मार्क वुड, इनके बाद में जैक लीच और जेमी एंडरसन आपको दिख जाएंगे। तो ये मोस्ट प्रोबेबली इंग्लैंड का प्लेइंग इलेवन रहना चाहिए। कुछ चेंजेस इसमें हो सकते हैं कि जैसे टीम चाहेगी तो जॉनी बेयरस्टो से विकेट कीपिंग ना करा के बेन फॉक्स से विकेट कीपिंग करवा लेगी और उनको खिला सकती है डैन लॉरेंस की जगह। बाकी मुझे लगता नहीं कि ज्यादा चेंजेस यहाँ पर होने चाहिए क्योंकि यही इनकी अच्छी यहाँ पर कॉम्बिनेशन बनता है। इंग्लैंड के प्लेयर के स्टेट्स अगर आप यहाँ पर देखोगे ना तो इंग्लैंड की तरफ से आप देखो ओपन कौन करेगा, यहाँ पर जैक क्रॉली और उनके साथ में आएंगे Ben Duckett. Zak Crawley India के खिलाफ चार मैच खेल चुके हैं, उसमें 155 रन है और मात्र 19 का एवरेज है, बहुत खराब रिकॉर्ड है और भाई इंडियन विकेट्स पे ये बहुत स्ट्रगल करने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म इनका टी ट्वेंटी का है, एक दस आठ अट्ठावन तेरह है।
बेन डकेट है, इंडिया के खिलाफ दो मैच अठारह छह का एवरेज है। रिसेंटली ओडीआई क्रिकेट खेल के आ रहे हैं, एक सौ सात, बीस, तीन और इकहत्तर है, तो उतना खास रिकॉर्ड मेरे को दोनों ही प्लेयर का यहाँ पर लगा नहीं। नंबर तीन पर आएंगे यहाँ से ओली पोप। इनके नाम अगर आप देखोगे आठ मैच में तीन सौ रन, बीस का एवरेज है इंडिया के खिलाफ। रिसेंट फॉर्म जो इनका है ना टेस्ट क्रिकेट का बहुत बढ़िया है। आप देखो दो सौ पांच है, फिर इकतीस प्लस चौदह है, फिर बयालीस प्लस तीन है। लेकिन एक चीज ध्यान में रखना, ये जो रिकॉर्ड्स हैं इनके ये हैं इंग्लैंड में, तो वहां पर बैटिंग करना इंडिया में बैटिंग करने से बहुत अलग है। जो रूट है भाई ये इन पे ध्यान लोग कम दे रहे हैं, लेकिन इनको आप सीधे कैप्टन भी कर सकते हो, क्योंकि इंडिया में ना सिर्फ बैटिंग से पॉइंट नहीं देते। आपको पता हो तो जो लास्ट टाइम इंग्लैंड आई थी ना यहाँ पे, तो उन्होंने एक फाइफर भी निकाला था विकेट्स के रूप में। इंडिया के खिलाफ पच्चीस मैच में पच्चीस सौ छब्बीस रन, तिरसठ का एवरेज है, सिक्सटी थ्री का एवरेज है इंडिया के खिलाफ और ग्यारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म ओडीआई का है, फॉर्म इनका थोड़ा कंसर्न है ओडीआई के अंदर, तीन जीरो तेरह अट्ठाईस साठ है, लेकिन प्लेयर ये बहुत बड़े हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। बेन स्टोक्स की बात करूं, इंडिया के खिलाफ सोलह मैच में सात सौ तिहत्तर रन, उनतालीस विकेट है, लेकिन ये जो है ना अश्विन के सामने बहुत ज्यादा फंसते हैं। ओडीआई का इनका रिसेंट फॉर्म है तैंतालीस जीरो चौसठ एक सौ आठ चौरासी, बहुत अच्छा करके गए हैं वर्ल्ड कप के अंदर। जॉनी बेयरस्टो है, इंडिया के खिलाफ अठारह मैच में एक हजार तेईस रन, चौंतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म तीस चौदह जीरो पंद्रह उनतालीस है, ठीक ठाक सा ही इनका फॉर्म है। तो यहां से अगर आप इंपॉर्टेंट प्लेयर में अगर आपको बताऊं ना, तो मेरे को सबसे इंपॉर्टेंट लगते हैं रूट और यहाँ से बेन स्टोक्स, ये दो प्लेयर बहुत अच्छे हैं। बाकी इन टॉप थ्री में से आप तब किसी को रख सकते हो जब इनकी टीम पहले बैटिंग करे, क्योंकि इंग्लैंड अगर पहले बैटिंग करेगा तो हो सकता है थोड़ा बहुत स्कोर कर दे, लेकिन अगर इंग्लैंड ने सेकंड इनिंग में बैटिंग की और इंडिया ने पहले बैटिंग की तो मुझे नहीं लगता कि बड़ा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि इंडियन स्पिनर्स इनको रन बनाने नहीं देंगे उतनी आसानी से। नंबर सात पर मैंने रखा है यहाँ पर डेन लॉरेंस को, जो कि देखो ऑलराउंडर का काम कर सकते हैं। हेड टू हेड में इंडिया के खिलाफ चार मैच में एक सौ चौहत्तर जीरो विकेट है, रिसेंट फॉर्म फर्स्ट क्लास का है, छत्तीस जीरो विकेट तिरपन और दूसरे मैच में सोलह रन है। रेहान अहमद है, इनका भी, इन्होंने भी अपने करियर में एकमात्र टेस्ट खेला है, लेग ब्रेक बॉलिंग ये करवाते हैं जिसमें ग्यारह रन किए थे और सात विकेट थे। रिसेंट फॉर्म आप देखो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का है, तीन विकेट, दस एक विकेट, दो विकेट और जीरो विकेट है, अच्छे बॉलर हैं। मार्क वुड की बात करूं, इंडिया के खिलाफ एक मैच में पांच विकेट है, रिसेंटली एक टेस्ट मैच खेले हैं उसमें अट्ठाईस रन दो विकेट थे पहले पारी में और दूसरी पारी में नौ रन एक विकेट थे। जैक लीच इंडिया के खिलाफ पांच मैच में उन्नीस विकेट है और यहाँ पर फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल के आ रहे हैं। आप देखो छह विकेट है एक मैच में, फिर एक विकेट है और फिर चार विकेट है। और जैक लीच थोड़े से इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेंगे इंडियन कंडीशंस में। जिमी एंडरसन की बात करूं तो हेड टू हेड में पैंतीस मैच में एक सौ उनतालीस विकेट है इंडिया के खिलाफ, काफी टाइम से आपको पता है खेल रहे हैं, लेकिन लास्ट के जो तीन टेस्ट इन्होंने खेले हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कुछ खास रहे नहीं। यहाँ पर देखो दो विकेट है इस टेस्ट में, फिर एक विकेट है, फिर एक विकेट है, तो विकेटलेस बहुत गए हैं ये हाल ही के टाइम में, जो यहाँ पर मतलब बहुत कम विकेट्स इनको मिले टेस्ट के हिसाब से। तो अब इनके जो बेंच पर प्लेयर है उनके भी स्टेट्स अगर आप यहाँ पर देखोगे ना तो देखो इनके छह प्लेयर यहाँ पर जो पांच प्लेयर है वो बेंच में है। गस एटकिंसन है जिनका अब तक डेब्यू हुआ नहीं है, आप देखो इनके नाम चौदह फर्स्ट क्लास में तीन सौ चौरानवे पैंतालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म ओडीआई का है, दो विकेट, दो विकेट, बीस, दो विकेट और जीरो विकेट है। इनके बाद में आएंगे टॉम हार्टली, बीस मैच में 522 रन 40 विकेट है फर्स्ट क्लास में। रिसेंट फॉर्म आप देखो तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट है। शोएब बशीर है, ये भी पहली बार आ रहे हैं, ऑफ ब्रेक बॉलर है ये, छह मैच में दस विकेट है और यहाँ पर फर्स्ट क्लास में। रिसेंट फॉर्म फर्स्ट क्लास का जीरो विकेट, एक विकेट और यहाँ पर भी एक ही विकेट है। ओली रॉबिन्सन है, हेड टू हेड में चार मैच में पैंतालीस इक्कीस विकेट है और रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो यहाँ पर पांच विकेट है और दूसरे मैच में विकेट लेस थे ये। बेन फोक्स खेल सकते हैं इंडिया के खिलाफ, तीन मैच में अठहत्तर पंद्रह का एवरेज है। फर्स्ट क्लास का इनका फॉर्म है एक सौ पच्चीस बयालीस और छह प्लस आठ। ओपनिंग स्पेल इनकी तरफ से मोस्ट लाइकली एंडरसन और वुड डालने चाहिए, बाकी हो सकता है कि कोई स्पिनर भी यहाँ पर एंडरसन के साथ में आ जाए। तो बाकी भाइयों मैंने स्टेट्स आपको सारे समझा दिए हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है कि आपको टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन होना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर मिलेंगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम कि डेमो टीम में मैंने अभी के लिए कौन कौन को यहाँ पर पिक किया हुआ है। तो डेमो टीम में आप देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने रखा है केएल राहुल को, यहाँ से रखा है मैंने बेन स्टोक्स को बैटिंग सेक्शन से, रोहित शर्मा को रखा है, शुभमन गिल को रखा है, यशस्वी जायसवाल को रखा है। इनके बाद में मैंने ऑलराउंडर सेक्शन से जडेजा, अश्विन, जो रूट, अक्षर पटेल और यहाँ से जैक लीच और रेहान अहमद को रखा है। कैप्टन मेरे अगर आप देखोगे यहाँ पे तो अक्षर पटेल है, जिनको बहुत कम लोग कैप्टन करेंगे, लेकिन जिस प्रकार का इसका रिकॉर्ड है इंग्लैंड के खिलाफ, साथ के साथ ये बैटिंग से जिस हिसाब से कंट्रीब्यूशन करता है उस हिसाब से मैंने इसको कैप्टन किया है। बीसी मेरे यहाँ पर है जो रूट, लेकिन देखो ये फाइनल टीम तो है नहीं, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लेना और वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.